हेलो, नवस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और सभी का स्वागत है हमारे यूटुप चेनल निमीजी नेट पर दोस्तों सबसे पहले आप सभी को निमीजे नेट परिवार की तरब से आपको और आपके पूरे परिवार को दिपावली की हार्दिक सुब काम लाए दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि ये दिपावली आप सभी के घर में धेर सारी खुशिया ले क्या है और दोस्तो सबसे ज्यादा खुशी हमें तब होगी जब हमारा Net Plus JRF Qualify हो जए लेकिन दोस्तो जैसा कि आप सभी ने सुना है कि भगवान उन्हें की साहता करते हैं जो खुद की साहता करते हैं तो दोस्तो हमें इस दिपावली पे बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना भी बहुत ज्यादा ज़रूरी है और दोस्तो जैसा कि आप सभी को पताए हमारा एक्जाम दो दिसमर से शुरू होने वाला है तो इस दुरान हम इतने कम टाइम में किस तरह से अच्छे से स्टड़ी करें ताकि हमारा नेट पलस ज्यारफ कॉलिफाई हो जाए और दोस्तो मैं आसा करता हूँ कि इस दिपावली पे अगर आप अच्छे से स्टड़ी करोगे तो भगवान भी आपकी सहायता करेंगे और आपका नेट पलस ज्यारफ कॉलिफाई हो जाएगा दोस्तो अब हम बात करते कि इतने कम टाइम के अंदर हम किस तरह से स्टड़ी कर सकते हैं जिससे हमारा नेट पलस ज्यारफ कॉलिफाई हो जाए दोस्तों सबसे पहली बात हमारे पास ये आते है कि अगर हमारा paper first है चाहे paper second है उसके अंदर हमारा पूरा का पूरा syllabus complete होना बहुत ज्यादा जुरूरी है कई वार ऐसा होता है दोस्तों हमारे साथ कि जो unit बहुत असान हमें लगते हैं हम उसको ignore करते चलते जाते हैं लेकिन जब exam के अंदर वही unit आते है उसमें से question आते है तो हमारे अंदर confusion हो जाता भी ये unit तो मैंने पढ़ी हुई है लेकिन अब इसका क्या answer आएगा वो हमें पता नहीं चलता तो दोस्तों यहां पे सबसे important चीज़ है कि हमारा जितना भी पूरा का पूरा course है syllabus है paper first और second का वो पूरा का पूरा revise होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इसके साथ साथ हमारा paper first और paper second में old paper करना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दू कि paper second के अंदर 30 से 40 question डिक्टो कोपी repeat होते है और paper first में तो मैंने आपको बहुत सारी वीडियो बना के दी हुई है जिसके अंदर मैंने आपको दिखाया कि क इस तरह से बिल्कुल डिक्टो कोपी statement दी हुई होते है और उसके answer भी बिल्कुल डिक्टो कोपी होता है कई question तो ऐसे दोस्तों मैंने आपको दिखाया है वही question 2012 में आया है और वही question June 2019 में भी आया है तो दोस्तों हमारे लिए old paper करना बहुत ज़्यादा जरूरी है और कि आप आते तो वह दोस्त क्या कर सकते हैं अगर किसी का paper second बहुत वीक है तो वह paper first में अच्छे से महनत करके उसके अंदर जो कमी है वह पूरा कर सकते हैं क्योंकि हम सभी को पता है कि जो हमारी merit बनते इन दोनों को combine करके बनती है तो दोस्तों आप चाहे तो paper first को भी अच् क्रेस कोर्स निकाला है इस 20 दिन के क्रेस कोर्स में दोस्तों हम आपको paper first की सभी 10 unit का बहुत अच्छे तरीके से revision करवाते हैं हम आपको दोस्तों इस 20 दिन के अंदर पूरी वीडियो देंगे डेली वीडियो देंगे और दोस्तों इसके साथ साथ हम आपको 10 unit PDF study notes भी देते है हिंदी के अंदर जिससे आप हर एक topic को बिलकुल असानी से समझ सके और इसके अलावा दोस्तों हम आपको 2012 से लेके 2019 तक जैसे research के जो question आया है वो हमने अलग करके, कम निकेशन के जो कोषण आया है वो हमने अलग करके, टीचिंग के जो कोषण आया है वो हमने अलग करके, इसकी पुरी PDF बना रखी है जिससे आप बिल्कुल असानी से पता कर शकते हैं कि research के अंदर ऐसे कौन से question है जो बार बार रिपीट होते हैं कम्निकेशन में कौन से इस तरह से हमने 10 की 10 unit की PDF study notes बना रखे हैं तो आप बिल्कुल असानी से इनसे अपना net plus grf qualify कर शकते हैं और दोस्तो इस दुरार अगर आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत आती है तो आप हमें वर्टसप पे message करके अपना सवाल जवाब कर सकते हैं और दोस्तो इस crash course की फीस हमने बहुत ही नामातर रखी हुई है इस crash course को दोस्तो हर कोई student बिल्कुल असानी से जोइन कर सकता है तो दोस्तो अगर आप हमारा इस crash course जोइन करना चाहते है तो प्लीज हमें इस नमबर पे वर्टसप मैसेज कीजी और हम आपको वर्टसप मैसेज में पूरी जानकारी दे देंगे कि ये crash course आपको किस तरह से जोइन करना है और इस crash course में आपको क्या क्या चीजे मिलेगी वो सारी चीजे हम आपको बता देंगे और दोस्तो ये जो crash course है हमारा 29 अक्टुबर से शुरू हो रहा है यानि कि दो दिन हमारे पास है आज दो दिन है हमारे पास registration के लिए और जल से जल आप दोस्तो registration करिए और एक और चीज पे वो बिलकुल फुल हो जाएगा तो दोस्तो जल्दी से जल्दी हमें इस नंबर पे वर्ट्सप मैसेज कीजिए और हमारा paid group जोइन कीजिए और दोस्तो एक वार फिर से आप सभी को दिपावली की हार्दिक सुब काम ना है और मैं आशा करता हूं दोस्तो इस दिपावल